दोस्तों, बांग्लादेश के अंदर एक बार फिर से हिंसा रुकने का नाम नहीं ले रही। अब चकमा समुदाय के ऊपर लगातार बांग्लादेश के अंदर हमले हो रहे हैं, जिसको लेकर चकमा समुदाय ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक लेटर भी लिखा है। इसके साथ ही बांग्लादेश की तरफ से पूर्व प्रधानमंत्री शेख हसीना के प्रत्यार्पण की भी मांग की जा रही है। बांग्लादेश से निकल कर आ रही इन सभी खबरों के बारे में डिटेल में इस वीडियो में बात करेंगे, इसीलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दरअसल दोस्तों, आज से कुछ दिनों पहले ही बांग्लादेश की अंतरिम सरकार की तरफ से बांग्लादेश की आर्मी को मैजिस्ट्रेट लेवल की पावर दी गई, जिसके अनुसार किसी पर भी कार्रवाई करने, उसे गिरफ्तार करने, यहां तक कि जरूरत पड़ने पर उसे गोली मारने तक की पावर आर्मी के पास चली गई थी। और इस पावर के मिलने के बाद ही कल ये खबर सामने आई थी कि वहां इंडिजिनस लोग, जिन्हें चकमा के नाम से भी जाना जाता है, उनके ऊपर बड़ा हमला किया गया, जिसमें सौ से ज्यादा इस समुदाय के घर जला दिए गए, उनकी दुकानों को जला दिया गया और लूटा गया। लेकिन यहाँ पर हैरान करने वाली बात यह है कि इस पूरे हमले में बांग्लादेश की आर्मी ने सपोर्ट किया है। वहीं इससे भी ज्यादा दुखद बात यह है कि उनके जो बुद्धिस्ट टेम्पल वगैरह थे, उनको भी कट्टरपंथियों के द्वारा जला दिया गया। ये खबर अब तेजी से सुर्खियां बटोर रही है, जिसमें दावे किए जा रहे हैं कि जानबूझकर बांग्लादेश की आर्मी इनएक्टिव रही और ये सब घटना होने दिया, जिसमें कई सारे लोगों के मरने साथ ही सैकड़ों लोगों के घर छोड़ने की भी खबर सामने आई। ये पहली बार नहीं है जब इंडिजिनस चकमा लोगों के ऊपर इस तरह से हमला किया गया हो। बांग्लादेश के अंदर इससे पहले भी इनके ऊपर कई बड़े हमले किए गए, लेकिन यह अब तक का सबसे बड़ा हमला इन लोगों के ऊपर किया गया। वहीं इस अटैक को देखते हुए चकमा समुदाय के नेताओं की तरफ से भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से एक अपील की गई। शुक्रवार को चकमा समुदाय के नेताओं ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से अनुरोध किया कि वह बांग्लादेश की अंतरिम सरकार के प्रमुख मोहम्मद यूनुस से किसी भी तरह की बातचीत या मुलाकात न करे। इसके साथ ही उन्होंने भारत और बांग्लादेश के बीच कूटनीतिक संबंधों को तब तक कम करने की मांग की जब तक ढाका पहाड़ी जनजातियों और धार्मिक अल्पसंख्यकों की सुरक्षा के लिए ठोस कदम नहीं उठाता। बाकायदा चकमा समुदाय की तरफ से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेटर लिखकर ये रिक्वेस्ट की गई। चकमा नेताओं ने प्रधानमंत्री को एक ज्ञापन सौंपा, जिसमें बताया गया कि किस प्रकार बांग्लादेश की सेना और अवैध बसने वाले लोग संगठित तरीके से चिटगांव हिल ट्रैक्ट्स के मूल निवासियों पर हमले कर रहे हैं। ज्ञापन में कहा गया है कि खगराचारी में कम से कम नौ निर्दोष जनजातीय लोगों की गोली मारकर हत्या कर दी गई और दर्जनों घायल हो गए हैं, जबकि दिघिनाला सदर से सौ से अधिक घरों और दुकानों को जला दिया गया। बांग्लादेश के प्रमुख अखबार प्रथम आलोक ने 12 सितंबर को रिपोर्ट किया था कि 5 अगस्त से 20 अगस्त के बीच पूर्व प्रधानमंत्री शेख हसीना की सरकार के पतन के बाद अल्पसंख्यक समुदाय के 1090 से अधिक घरों, व्यापारिक संस्थानों और पूजा स्थलों पर हमले हुए हैं। ये हमले इसलिए हो रहे हैं ताकि पहाड़ी लोगों द्वारा लोकतांत्रिक अधिकारों का इस्तेमाल रोक सके और उन्हें चिटगांव हिल ट्रैक्ट से बाहर निकाला जा सके। आपको बता दें कि चिटगांव हिल ट्रैक्ट्स पहले एक जनजातीय बहुल क्षेत्र था और उन्नीस में भारत विभाजन के दौरान अट्ठानवे दशमलव पाँच परसेंट गैर मुस्लिम आबादी होने के बावजूद बंगाल सीमा आयोग ने इस क्षेत्र को पाकिस्तान को सौंप दिया था। 1979 से 1983 के बीच तत्कालीन पाकिस्तान के राष्ट्रपति जनरल जियाउर रहमान ने करीब पांच लाख मुस्लिम बसने वालों को यहां अवैध रूप से बसाया ताकि यहां की जनजातीय आबादी को उनके ही क्षेत्र में अल्पसंख्यक बना दिया जाए। आज ये अवैध बसने वाले चिटगांव हिल ट्रैक्ट्स की कुल आबादी का 50 परसेंट से अधिक हिस्सा बन चुके हैं। हालांकि जिस तरह की रिक्वेस्ट चकमा समुदाय ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से की है, ऐसा लगता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मोहम्मद यूनुस से तो अमेरिका के अंदर मुलाकात नहीं ही करने वाले। ये खबर पहले ही सामने आ चुकी है कि मोहम्मद यूनुस से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नहीं मिलेंगे। वहीं दूसरी तरफ बांग्लादेश ने शेख हसीना की वापसी यानी कि प्रत्यर्पण की तैयारी तेज कर दी है। शेख हसीना और उनकी सरकार के कई मंत्री साथ ही अवामी लीग के वरिष्ठ नेता हत्या के आरोपों का सामना कर रहे हैं। ये आरोप जुलाई और अगस्त में हुए हिंसक प्रदर्शन के दौरान हुए घटनाओं से जुड़े हुए हैं। बांग्लादेश के कानून सलाहकार आसिफ नजरुल ने गुरुवार को कहा कि अंतर्राष्ट्रीय अपराध न्यायाधिकरण के लिए अभियोजक पहले ही नियुक्त किए जा चुके हैं। द डेली स्टार की रिपोर्ट के मुताबिक सरकार ने इन मामलों पर काफी प्रगति की है और जल्द ही ट्रायल की प्रक्रिया शुरू होगी। आसिफ नजरुल ने बताया कि जैसे ही ट्रायल शुरू होगा, बांग्लादेश सरकार शेख हसीना के भारत से प्रत्यर्पण की मांग करेगी। इस बीच संयुक्त राष्ट्र की एक टीम भी बांग्लादेश में काम शुरू कर चुकी है। यह टीम एक जुलाई से 15 अगस्त के बीच हुए मानवाधिकार हनन के मामलों की जांच कर रही है। बांग्लादेश में चल रही ये घटनाएं न केवल देश के राजनीतिक भविष्य को प्रभावित करेंगी, बल्कि भारत और बांग्लादेश के संबंधों पर भी असर डाल सकती है। अब देखना होगा कि भारत सरकार शेख हसीना के प्रत्यर्पण को लेकर क्या कदम उठाती है। वैसे आपके हिसाब से अगर बांग्लादेश प्रत्यर्पण की मांग भारत से करता है तो क्या भारत को शेख हसीना को बांग्लादेश को सौंप देना चाहिए? वहीं दूसरा, क्या अब समय आ गया है कि भारत को बांग्लादेश के साथ अपने संबंधों को डाउनग्रेड कर देना चाहिए या फिर नहीं? इस पर भी अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। बहरहाल दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपने इस वीडियो को यहाँ तक देखा है तो वीडियो को लाइक करके हमारी आने वाली डेली ऐसी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन अवश्य दबा लें। फिर मिलेंगे ऐसी एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद। जय हिंद।